कुछ समय पहले मुझे बता चला कि मुझे टीवी है जब आपको कोई ऐसी बीमारी होती है जिसका नाम सुनते ही लोग घबराते हैं आप सोचने लगते हैं कि आपकी जिन्दगी कभी पहले जैसी रहेगी या नहीं इंडिया से ज्यादा टीवी के मरीज दुनिया के और किसी भी देश में नहीं है पर जितने बढ़िया तरीके से मेरा इलाज हो रहा है मुझे यकीन है कि ये हालात बस कुछी दिनों में बदल जाएंगे जब डॉक्टरों ने बताया कि मुझे टीवी है मुझे साथी साथ इस बीमारी के बारे में सब कुछ समझाया ये कैसे भैलती है, इसका ट्रीटमेंट कैसे होता है, इसका इलाज कितने दिन चलेगा फिक्स डोस कॉम्बिनेशन्स या एवडी सी वो दवाया होती है जिनमें कुछ दवायां को मिलाकर एक टाबलेट बनाए जाती है मुझे डॉक्टर साहब ने बताया कि ये दवायां मेरे नस्दी की सेंटर पर उपलब्द करा दी गई है और इनकी कॉलिटी बहुत ही बहतरीन है मेरे लिए एक ट्रीटमेंट कार्ड बनाया गया और एक आईडी कार्ड इश्यू हुआ शुरुआत तो काफी आसान थी पर अगला कदम लेने से पहले मुझे थोड़ा सोच विचार करना पड़ा मुझे अपने लिए एक ट्रीटमेंट सपोर्टर चूज करना था ये एक ऐसा व्यक्ति होता है जो आपको दवाई देने की पूरी जिम्मेदारी लेता है अब मैं तो काम पे जाती हूँ मुझे अपनी दवाईयां लेने का सबसे सुविधा जनक तरीका ढूंडना था डॉक्टर साहब ने बताया कि मैं किसी को भी अपना इलाज सहयोगी बना सकती हूँ दोस्त, घरवाले, पडोसी, किसी को भी बस मैंने अपना सहयोगी चुना और जो मेरे घर के पास टीवी यूनिट है वहाँ से ट्रीट्मेंट सुपरवाईजर मेरे घर आ गए और उन्होंने मेरे ट्रीट्मेंट सुपरवाईजर को दवाईजर खिलाने का तरीका समझा दिया उनके पास मेरी सारी दवाईजर आ गई और वो रोज इस बात का ध्यान भी रखते हैं कि मैं अपनी दवाईजर ले रही हूँ या नहीं मेरी टाबलेट्स वजन के हिसाब से मिलती है अब जब एक बार में सिर्फ इतनी ही टाबलेट्स खानी पड़ती है तो अब रोज दवाई खाना भी मुश्किल नहीं लगता और ट्रीट्मेंट बीच में छोड़नी से जो टीवी बिगड़ जाती है मैं उससे भी बच्ची रही कुछ समय बाद ही मुझे बहतर लगने लगा तो मैंने सोचा कि शायद मैं दवाईयां बंद कर सकती हूँ पर मुझे मेरे सूपरवाईजर ने समझाया कि ट्रीट्मेंट अधूरा छोड़ने से टीवी बिगड़ जाती है और इलाज पूरा करना ज़रूरी है समय समय पर हेल्थ वरकर आकर मेरे स्वास्थिकी जानकारी लेते रहते हैं यही नहीं मेरे पास फोन पर मैसेजज़ भी आते हैं ताकि मैं अपनी दवाई लेना ना भूलू मैं हर महीने हेल्थ सेंटर जाकर डॉक्टर साहब से भी मिलती रहती हूँ और बीच बीच में मेरे बलगम की जाँच भी होती रहती है जब सरकार हमारे लिए इतना कुछ कर रही है मुफ्त जाँच, दवाईयां और चेक अप्स तो मैं अपना इलाज पूरा करके कम से कम टीबी को फैलने से रोकने में अपनी जिम्मेदारी तो निभा ही सकती हूँ और बस अब मैं कुछी दिनों में बिल्कुल ठीक हो जाऊंगी अगर आप टीबी के मरीज हैं तो आप भी पूरी तरह से ठीक हो सकते हैं बस आपके एक ही जिम्मेदारी है अपनी दवाई लीजिए हर रोज, हर बार, बिना चुके